हालो students, how are you all? so students, हम हमारे previous video lecture में concave and convex lens क्या होते हैं, ये discuss कर चुके हैं आज के video lecture में हम discuss करेंगे ray diagrams और you can say the image formation by concave and convex lens लिएकने सबसे बहले हम देखते हैं कि हम concave and convex lens कैसे draw कर सकते हैं by using scale, pencil and compass तो देखिए अगर हमें draw करना है concave and convex lens तो हम क्या करेंगे तो देखिए सबसे पहले हम start करते हैं draw करना concave lens तो सबसे पहले क्या करेंगे हम scale की help से एक horizontal line draw करेंगे और यह horizontal line work करेगी हमारे लिए as principal axis principal axis की तरह work करेगी यह line अब देखिए हम क्या करेंगे compass मैंने यहाँ पे open की है six centimeters wide अब एक point पे compass रखकर हम एक arc लगाएंगे we will mark an arc इसी तरह से दूसरे point पे compass रखके हम एक और arc लगाएंगे और जब हम इन्हें join करेंगे तो जो हमारे पास shape आएगी this is the concave lens अब देखिए यहाँ पर जहाँ पे हमने compass रखी थी it will work as 2f जहाँ पे हम compass रखके arc लगाते हैं वो है 2f लेंस के center से एक vertical line draw करेंगे और यह vertical line जहाँ principal axis को मिल रही है इट विल सर्व अप्टिकल सेंटर तक का distance देखेंगे it is about 6.2 तो इसका half हम लेंगे और यहाँ पर आएगा हमारे लिए focus similarly optical center से 2f तक का distance देखेंगे जैसे 6.2 आ रहा है इसका जो half है that is 3.1 वो हमारे लिए work करेगा as focus तो यह है हमारे लिए concave lens इसी तरह से हम convex lens भी draw कर सकते हैं तो अभी कॉन्वेक्स लेंस ड्रॉ करने के लिए हम आए पास सेम ही step रहेंगे सब से पहले हम क्या करेंगे एक straight horizontal line लगाएंगे जो की हमारे लिए work करेगी as principal axis फिर हम एक एज से arc लगाएंगे और जिस point से हमने arc लगाई है वो work करेगा as 2f इसी तरह से दूसरी साइट से arc लगाएंगे और यह हमारे पास बन जाएगा हमारा convex lens और यह point work करेगा as 2f then a straight vertical line और जहां यह line principal axis को कट कर रही है वहां रहेगा optical center 2f and optical center में gap देखेंगे 5.5 है 5.5 का half यह work करेगा as focus f 0.5 का half यह work करेगा f की तरह so we are ready with the convex lens तो इस तरह से scale, compass and pencil use करके आप बहुत अच्छे तरीके से concave and convex lens बना सकते हैं इस तरह से आप lenses draw करेंगे तो आपकी diagrams कभी भी गलत नहीं बनेगी बहुत ही accurate ray diagrams बनेगी so अभी हम देखती है कि हम ray diagrams के इस तरह से बना सकते हैं तो दीखिए जिस तरह से mirrors kay cases में हमारे पास कुछ rules रहते हैं जिने follow करते हुए हम बनाते हैं हमारी ray diagram for mirrors उसी तरह से यहां पे भी हमारे पास rules है same ही rules है इनहे follow करते हुए हम बना सकते हैं हमारी Ray diagrams lenses के case में भी तो देखिए हमें अगर ray diagrams बनानी है lenses के लिए तो यह हम जो rules follow करेंगे, जो rules देखेंगे क्या है, उन में से कोई भी दो rays को choose करके हम हमारी image spot कर सकते हैं तो देखें, सबसे पहले क्या है, ray parallel to the principal axis passes through the focus अब देखें, यहाँ पर मैंने अभी आपको सिखाया कि आप किस तरह से बना सकते हैं, concave and convex lenses अब उसी त्रीके से मैंने lenses यहाँ बनाए हुए हैं, उसी त्रीके से 2F and F को mark कर रखा है अब देखें, यहाँ पर वहला rule है, कि अगर ray of light parallel है, तो देखें, parallel ray of light लेकर आएंगे, यहाँ तक लेके आएंगे, जहां तक हमने यह straight vertical line mark की है यहाँ तक आने के बाद, जो रीफ्रेक्शन है, वो start होगी, तो देखें, straight line यहाँ तक अब यहाँ आने के बाद, इसकी रीफ्रेक्शन स्टार्ट होगी, तो कहते हैं, जो parallel है, principal axis के ray of light parallel to the principal axis, यह pass करती है, focus के through, it passes through focus, यह है हमारा पहला rule, number 2, कि अगर कोई ray of light फोकस के through, पास करें, तो रीफ्रेक्शन के बाद, वो parallel हो जाती है, तो देखें, यहाँ पर अगर ray of light पास कर रही है, focus के through, तो देखें, यहाँ तक हम लेकर आएंगे, इस वर्टिकल लाइन के बाद, जो है, रीफ्रेक्शन स्टार्ट होगी, तो ray of light passing through the focus, रीफ्रेक्शन के बाद, यह जो लाइन है, यह जो ray of light है, it will become parallel to the principal axis, तो यह चीज़ है, देखें, दोनों को हम compare करते हैं, कि जो ray of light principle axis के parallel है, वो रीफ्रेक्शन के बाद, फोकस में से पास करेगी, and जो ray of light pass कर रही है, और रेडी फोकस के थ्रूँ, वो रीफ्रेक्शन के बाद, पैरलल हो जाएगी, principle axis के, then number 3, we have, कि अगर कोई ray of light, optical center के थ्रूँ, पास कर रही है, तो उसमें कोई भी deviation नहीं देखी जाएगी, वो जो ray of light है, वो undeviated जाएगी, optical center के थ्रूँ, तो optical center के थ्रूँ, कभी भी कोई deviation नहीं आती, ray of light बिलकुल straight pass करती है, इस चीज़ का ख्याल जरूर रखें, similar is in the case of concave lens, तो देखिए, जो ray of light parallel है, principal axis के, तो पहले तो वो इस point तक जाएगी, जब वो deviate करेगी, deviate करने पे, जो ray of light है, ऐसे इस direction में deviate हो जाएगी, कि जब हम इसे backward direction में extend करेंगे, तो ultimately यह कहां meet करेगी, focus पे, तो ray of light आती है, reflection होने के बाद, ऐसी direction में जाती है, कि अगर इसे back extend किया जाए, तो यह कहां meet होती, दिखाई देगी आपको focus पर, इसी तरह से देखिए, अगर कोई ray of light है, in the direction of principal focus, अगर principal focus की direction में है, कोई ray of light, देखिए, it is in the direction of focus, तो जो focus की direction में है, यहाँ पर in case of concave lens, तो refraction होने के बाद, it will become parallel to the principal axis, की अगर ray of light है, in the direction of focus, then it will become parallel to the principal axis after refraction, then next we have, की अगर कोई ray of light, optical center के थूपास करती है, it will go undeviated, यह चीज़ बिलकुल सेम ही है, की अप्टिकल से पास होने वे लिए लिए डेवियेट नहीं होती, वो straight ही पास करती है, so अभी हम डिसकस करते है, image formation by convex lens, one by one हम सभी केसिस को डिसकस करेंगे, सबसे महले है हमारे पास when the object is at infinity, तो देखिए, जब ही object infinity से है, हमें पता है, उससे आने वाली जो rays है, वो होती है, parallel to the principal axis, तो rays of light, which are parallel to the principal axis, वो meet करती है, focus पे, यह rule हम पढ़ चुके हैं, तो जितनी भी rays of light है, which are parallel to the principal axis, उन्हें हम कहां मीट होते हुए दिखाई देंगे, शो करेंगे, focus पे, ray of light आ रही है, और इस direction में जा रही है, after refraction, तो इसी थरह से अगर हम एक और ray of light भी ड्रॉ करते हैं, इट विल अलसो, meet at principal, focus, any ray of light, यह meet करती है, focus पे, तो देखिए, यहां पे, जितनी भी parallel rays of light हैं, एक particular point पे आकर meet कर रही है, we can say, कि जो ray of light है, वो एक point पे converge कर रही है, इसी लिए हम, convex lens को, converging lens भी कहते हैं, convex lens is called as converging lens, क्योंकि, यह बिलकुल जो rays parallel है principal axis के, principal axis के parallel आने वाली rays को, एक particular point पे meet कर वाता है, converge करता है, तो इसलिए इस ही कहा जा रहा है, converging lens, then second case है हमारे पस, when the object lies beyond 2F, कि जो object है, वो 2F से पीछे है, इस side पे 2F1 से पीछे, कहते हैं, कि यहां है हमारा object, it is beyond 2F, नाम दे देते हैं, इसे, A, B, तो देखिए, यहां पे हमने लिखे तीन रूल्स पड़े हैं, कि जो ray of light parallel है, principal axis के, वो focus के थूपास करेगी, जो focus के थूपास करेगी, जो focus के थूपास करेगी, जो फोकस के थूपास करेगी, लगा कर, हम यह चीज़ बता सकते हैं, कि इमेज कहां बनेगी, हम देखिए, सबसे पहले, ray of light, which is parallel to the principal axis, it will pass through the focus on the other side of the lens, एक ray, दूसरी ray बनाएंगे, that ray of light passing through the optical center, कि जब ray of light optical center के through pass करती है, यह undeviated जाती है, it just goes, undeviated, अब जिस point पे यह दोनों rays आपस में meet कर रही है, उस point पे, हमारे पास image बनने वाली है, जहां पे यह दोनों rays of light आपस में meet कर रही है, यहां पे हमारे पास क्या बनने वाली है, image, इसे हम नाम दे देते हैं, A-B-, तो अभी हम क्या कर सकते हैं, इस ray diagram से observe करके, यह image कैसी बनी है, इसका nature बता सकते है, nature of image, सबसे पहले दिखिए, कि यह head है object का, and here we have the head of image, upside down है, तो पहली चीज, कि जो image है, वो inverted है, inverted means upside down होना, then number two, rays of light actually meet कर रही है, हम कहीं भी कोई, अपनी तरफ से कोई ray को extend नहीं कर वा रही है, ray अपने आप meet कर रही है, तो जो image बनी है, that is the real image, जो real image होती है, उसे हम screen पर obtain कर सकते हैं, अब यहां देखिए, यहां हमारे पास जो size of object है, size of object जादा है, जबकि जो हमारे पास, यहां पर size of image है, it is comparatively lesser, तो हम क्या खह सकते है, that a diminished image is formed, जो चोटी image बन रही है, देखिए, देखिए, वैसे clear यहां है, जो size है, object का, size जो हमारे पास क्या है, यहां पर यहां पर तू लाइन और तू लाइन से थोड़ा उपर है, अब जो image है, image one line से थोड़ी सी आगे है, तो मतलब जो image बनी है, that is smaller in size, तो हम लिखेंगे, जो image है, वो diminished है, तो ray diagram बना के, उसका nature भी बिता सकते हैं, exams में इस तरह से भी question आ जाता है, कि आपको given हती है condition, कि जो object है, यह इस position पर है, और इसकी image का nature बताईए, तो ray diagram बना के, आप एक लिखेंगे उसका nature है, उसे explain कर सकते हैं, then we have when the object is at 2F, तो सबसे पहले, 2F पर object प्लेस करेंगे, और नाम देंगे इसे AD, अब देखिए, जो ray of light परलेल है, प्रिंसिपल एक्सिस के, वो ray fraction के बाद, पास करेगी, फोकस के थ्रूँ, बहुत ही केरफुली, आप rays mark करें, then, ray of light passing through, the optical center, it will go, undeviated, और जहां ये दोनों rays meet कर रही है, वहां हमारे पास क्या बनेगा, हमारा image, और इसे नाम देंगे हम, A-B-, अब देखिए, हमने object रखा था, 2F पर, image भी बनी है, 2F पर, on the other side, ये point हमेशा याद रखे, examiner यहां से चेक करेंगे, कि आपने, कहां object रखा था, और image कहां बन रही है, image exactly उसे point पर बननी चाहिए, अब देखिए, अगर हम इसके, नेचर को लिखे, सबसे पहले तो यह हो गया, that the object was placed at 2F, and the image is also formed at 2F on the other side, after that, what else you can say, कि जितना साइज यहां पर हमने 2F पर यहां पर object का रखा है, उतना ही साइज यहां image का भी है, so, we can say, नेचर आफ इमिज में, सेम साइज, और इमिज, इस फर्म्ट, after that, इनवर्टेड है, image, and, रियल है, कि जो रेज अफ लाइट है, वो actually meet कर रही है, उस पॉइंट पर, then we have, वन अब्जेक्ट लाइज बिट्वीन F and 2F, कि जब अब्जेक्ट F और 2F के बीच हो, तो यहां मान देते हैं, object को, रूल्स वही रहेंगे, जो पैरलल है, प्रिंसिपल एक्सिस के, इट विल पास थ्रू, दे फोकस, एड जो, ऑप्टिकल सेंटर के थ्रू जा रहा है, इट विल गो, अन्डेवियेटेड, तो यहां हमारे लिए, image बन जाएगे, अब देखिए, नेचर में क्या लिखेंगे, सबसे पहले तो हम position बता देते हैं, कि देखिए, object हमने रखा था, between F1 and 2F1, और जो, image बनी है, वो 2F के, 2F के पीछे जाकर बनी है, तो इट इस, beyond 2F, तो यहां क्या लिख सकते हैं, the image formed is, beyond 2F on the other side of the lens, इसी तरहें से, अब, और देखिए, यहां पर size of object देखिए, और यहां size of, image देखिए, image बड़ी बन रही है, and then the image is real, real image है, जो rays of light है, वो actually meet कर रही है, हम उन्हें अपनी करफ सी, extend कर रहा कर, meet नहीं कर रही है, इसके बाद है, हमारे पास, when the object is at focus, कि जो object है, वो focus पर रखा हुआ है, same rules follow करते चलेंगे, ray of light, parallel to the principal axis, will pass through the focus, on the other side, of the convex lens, and the ray of light है, which is passing through the optical center, goes undeviated, तो देखिए, जब हम rays of light बना रही है, तो देखिए, यहां पर parallel rays आ रही है, मतलब यह meet नहीं करेंगी, यह infinity पर जाके कहीं meet करेंगी, तो वही चीज है, कि जो image बनेगी, image will be at infinity, तो यह वही केस है, कि जब ही object हमारे पास infinity पर है, तो image focus पर बनती है, तो जब object focus पर हो, तो उसकी image जो है, वह infinity पर बनेगी, and this is one of the important point, next we have, when the object is between focus and optical center, तो हम यहाँ, अब्जेक्ट मार्क करते हैं, और इसे नाम दे देते हैं, A, B, So, what will happen, the ray parallel to the principal axis, will pass through the focus, it will pass through the focus, after that, the ray passing through the optical center, will go undeviated, अब देखिए, इस तरह ऐसे अगर हम देखते हैं, तो यह rays of light कहीं भी meet नहीं करेंगी, लेकिन अगर इन्हें backward extend किया जाए, तब यह meet कर सकती है, तो यह meet करेंगी, on the same side of the lens, lens की same side पर यह meet करेंगी, और इस image को हम नाम दे देंगे, A dash, B dash, देखिए, यहाँ पर object है, और उसे side पर image बनेगी, थोड़ा पीछे बनेगी focus से, after that, देखिए, यहाँ पर हम इसके nature में क्या लिख सकते हैं, image देखिए, upside down नहीं है, बिलकुल सीधी image बनी है, इसलिए हम कहेंगे, the image is erect, number two, यह same side पर बनी है, यह चीज़ आप observe करते हैं, after that, देखिए, जो size है image का, वो object के size से बड़ा है, so the image is, enlarged, and number three, जो rays of light है, वो actually meet नहीं कर रही है, हमें उन्हें extend करवा कर, meet करवाना पर रहा है, तो इसलिए जो image है, वो virtual image है, इसी थरह से हम ड्रॉख कर सकते हैं, concave lens के लिए, अब हम यहाँ पर पहला case कंसिडर करेंगे, when the object is at infinity, तो अगर object infinity पे हो, तो infinity से आने वाली जो rays हैं, वो होती हैं, पार्लल तो दा प्रिंसिपल एक्सिस, when the ray is पार्लल तो दा प्रिंसिपल एक्सिस, तो री फ्रैक्शन के बाद, वो इस तरह से डिवियेट होगी, कि जब उसे बैक्पुलेट किया जाएगा, तो इस तरह से लगेगा, कि जो रे है, इस पार्लल तो दा प्रिंसिपल एक्सिस, वो इस तरह से डिवियेट होती है, कि इस तरह से लगता है, कि जैसे वो फोकस पे मीट कर रही हो, आप जितनी मर्जी यहां पे रेज बना लीजिए, वो इसी तरह से डिवियेट होंगी, अपने रस्ते से, अपने पाथ से, जिस तरह की वो मीट कर रही हो, फोकस पे, भी में मार्क, एनी नमबर ओफ रेज, लेकिन अटिमेटली लगता है, कि वो यहां पे, फोकस की तरफ डारेक्टेड है, तो अभी देखिए, इन कीस ओफ कॉनकेव लेंस, इस तरह से लग रहा है, जैसे एक सब्सक्राइब पॉइंट से, जो रेज हैं, वो सभी डारेक्शन में डाइवर्ज हो रही है, इसलिए, कॉनकेव लेंस को, डाइवर्चिंग, लेंस भी कहा जाता है, जो हमारे पास कॉन्वेक्स लेंस है, उसे हम कह रहे हैं, कॉन्वर्जिंग लेंस, जबकि जो कॉन्केव लेंस है, उसे कहा जाता है, डाइवर्जिंग लेंस, यहां पे कॉन्केव लेंस के केस में, हमारे पास दो ही एसे हैं, है एक केस हम discuss कर चुके है और दूसरा केस हम discuss करेंगे when the object is beyond focus कि जो object है वो focus के पीछे है कहीं तो क्या रहेगा when a ray of light is parallel to the principal axis then it will deviate in such a way के तरहें से लगे that it is meeting at the focus after that a ray of light passing through the center optical center goes undeviated और जहां पर यह दोनों rays meet कर रही है वहां पर बनेगी हमारे पास image तो अगर object हमारे पास a b है तो image बनेगी a dash b dash और यहीं से हम nature of image लिख सकते हैं सबसे पहले देखिए जो size है object का size बड़ा है image का size चोटा है तो we can say the image formed is diminished second image जो है बिलकुल सीधी बन रही है इसलिए हम कहेंगे कि image is erect and number three यहां पर हम जो ray है which is parallel to the principal axis deviation के बाद हम उसे खुद से backward extend कर वाते हैं तब जाके यहां पर image बनती है तो इसलिए हम कहेंगे the image formed is virtual virtual image हमारे पास बन रही है चोटी image है after that the image formed is erect and object जो है वो हमने focus से पीछे रखा हुआ है it is beyond focus लेकिन जो image है वो focus और optical center के बीच में बन रही है इस चीज का भी ख्याव ज़रूर रखें तो यह थी हमारे पास various ray diagrams in case of concave lens and the convex lens तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like ज़रूर करें अपने friends के साथ share करें और comment करके जरूर बताएं कि इस channel पर आपका experience कैसा जा रहा है thank you for watching